है लो फ्रेंडस, गुद मॉर्निंग तो आल nos टूदे टॉपिक हिज एन्टिमेर्टिक ऐजएंट्स एन्टिमेर्ट जो हमारी ड्रग्स होती है उनका ड्रेंचन होता है जैसे हमने पिछली वीडियो में देखा था ए इमेर्टिक अजएंट्स हमने देखा था focused है उनका क्या प्रोल था हमारे वर्डी पर ऐसी वीडियो को आगी देखने के लिए आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे हैं तो यह स्टार्ट करते हैं एंटीमेटिक एजेंट्स एड्रग्स पहले डेफिनिशन इसमें क्या था हम लोग लेके आरे थे वामर्मटिंग करेंगे रोखेंगे इसके कुछ धर्रग्स हैं उनके बादे में हम देखेंगे तो पहला है anticholinergic drugs तो इसमें hyosin है और disaclomine दो drugs हमारी इसमें आती है anticholinergic drugs यह क्या करती है हमारे कुछ हद तक हमारे vomiting को कम करती है इसमें सप्रेस करती है ऐसे है एंटिस्टमेन एक जो हमारे होते हैं वह क्या करते हैं इसमें कुछ है प्रमेथाजीन है ऐसे डाय मिथाइड्रमाइन है डॉक्सिलमाइन है ऐसे बहुत सारी drugs है क्योंकि मैंने इसमें डाली है ऐसी नियुरॉलेप्टिक्स जो हमारे ड्रक्स हैं वो भी हमारे एक सप्रेस करती हैं एंटीमेटिक प्रोपर्टी रखती है Chlorpromazine जो उसमें ड्रग है विसिकली हम लोग यूज करते हैं ऐसे ही Prokinetic जो हमारे ड्रग्स होती है Metochlorpromize ऐसे ही Domperidome ये भी suppress करती है vomiting को कम करती है Cysparadis and MosaPride and EtoPride ये हमारे कुछ ड्रग्स हैं ऐसे ही 5-St3-Agonist इसमें कौन सी है अंडिस्ट्राउन जो हम लोग बहुत ज़्यादा क्वामली पॉलते हैं फाइपस्ट्री एगोनिस्ट इसमें हैं हमारी एप्रब्रटेंट एंड फोसा प्रिमिटेंट ऐसे ही अड्जसमेंट्स आकिमेटिक कुछ हैं बेक्समेटासोन हैं एसे बेंजोड धीपीन्स हैं ड्रोना विन ओल ने विलोन जो मारे ड्रक्ष है अब हम इसमें एक ये दो ड्रक्स का डिस्क्रिप्शन देखेंगे तो पहले हमारी जो ड्रक्स है पहले इसका मेकनेजम देख लेए कैसे यह रेगुलिट होती है है इसे हमारे बॉमिटिंग सेंटेर हैं गट्ट फ्लोरा है ब्रेन है कोर्टेक्स पाड है हमारे परिफेलर सिस्टम है वह सब इसमें इनवॉल्व रहता है कर्ला यंदि के हुआ है यह मतलब दो पर ज्यादा फोकस करती है एक तो हमारा जो रेसाप्टार्स हैं एक है से रोड़ रोस प्रार इन दोने को इन्विट कर दिदि कम कर दीदि कि सप्रेस्ट कर देदिया तो आएह देखते हैं इसके बारे मीटो क्लोरपामाइड जब हमारा पेट खाली होता है यह खाली कर देते हैं तब यह उसमें काम करती है दूसरा जब हम ज़्यादा खाना खालेते हैं ओबर डोज ले देते हैं किसी भी चीज़ की तो वो क्या अगर ऐसे डिटी बनाने लगता है तो वो तो उसे क्या होता है vomiting center हुँमारा brain में है प्राजिविए जाता है तो vomiting होनी का chance रहता है तो इसमें mechanism क्या है metochlorophamad as a antagonist एक प्रकार के antagonist of the boot अब प्रेजेंटे इन दोनों सिंटे यायद आड और छाए इन दोनों वोम्मों ये ड्रग्स को क्या करेंगी को म मोम्मिट ये इन्हांस था प्रेस्लेक्स मुमेंट और गाम इलेंगा वहां सब्सक्राइब आपके करन हो तो क्या करेगा मस्करनिक रचेप्टार सब्सक्राइब विए सप्रेस कर देगा इनहांस कर दे इसके कुछ फार्मोजी कल एक्षिन तो इस अफेक्टिब एंटेमेटिक एजेंट जैसे कि हम लोग एंटेमेटिक पढ़ रहे हैं तो इसमें सबसे पहले जो हमारा फार्मकलोजिकल एफेक्ट है या एक्षिन है वो एंटिमेटिक एजेंट्स अधा ब्लॉकिंग सीटीजाइट स्टुमिलेशन जो सीटीजाइट कीमोट ट्रेग्राइट सेप्टार्स जो इस्टुमिलेट हो गया है उसको ब्लॉक कर देना इट प्रोमोट इस्टीज है उसमें एंट बरने लगता है तो उससे भी हमें बमिटिंग आती है उसकी मोटिलेटि को इंहांस कर देगा गेडी dual очals क्रถूलिभिज्द के एक हैних हैं उल फोननों 않아요 जा मिलकी से सुपिज़ निकल जाएगा इस झालते स्कूलिब के बाहर निकल जाएगा चछाओ तो सुप्रेश Igor लॉर्स ऑफ स्टूल एंट कॉमन एक इसका कॉमन है एक या दो या तीन भी है तो इसका अगर हम लॉंग टर्म सक अगर यूज करते हैं को तो पार्गमसन की डिसीज हो सकती है और ग्यानो मैस्ट्रीमिया यह हो सकता है कि कॉंटेंटिकेशन्स किस-किस में नहीं देना चाहिए इस शुड नॉट बी गिवन डियूरिंग प्रेगनेंसी एंड मिल्क फीडिंग मदर अगर हम दे देंगे तो यह सगा भी देखा था और प्लसेंटल बैरिस वह यह कॉस्ट कर रहा है तो प्रेगनेंट लिटी में नहीं देना है और नहीं मिल्क फिडिंग मदर में देना है तो बो कॉस करके मिल्क में आ जाएगा और वह बेबी उसको ले लेगा तो हो सकता है कुछ प्राबलम कुछ कॉंटेंटिकेशन आ जा है हैं स्टेंट और अब्सक्षिन आ जासे अस्प्रेन हैं डिजे और दैजी पाम एक्सक्तरा बाई फिर्टिलाइजिंग गेस्ट्रिक इंपर्टिंग देक्स्टेंट अब इब्सक्षिन अफ डिडॉक्सिन इस रिडूस बाई अलाउइं लेस ताइम फोर इडिश तर तर हैं इंट्रीमेंटिक तो होता ही है इंगास्ट्रोकैनेटिक में भी इसका होता है यूज यूज डिस्फोनिया एंजियाड गेस्टिक इंपर्टी में भी इसका यूज रथा है इस टमक ने इसका कैसा मेकनिजम है और सेंट्रोंस ब्लॉक्सित्री रिस्फटार्स को ब्लॉक करती है और किस सेंटर को ब्लॉक करती है CTGN इनिवेट दा बाइंडिंग अप सेरोटोनिन इस तू दू दा फाइस्टी 3 रिस्फटार्स ब्रेइन में CTG जो हमारा होता है एक लोकेशन है में उसको इनिवेट करेगा ब्लॉक करेगा और हमारे स्टमाग में जो सेरोटोनिन है उसको भी रिस्फटार्स को ब्लॉक करेगा इस रिजल्ट इनिवेट दा स्टूमिलेशन आप CTGN और बॉमिटिंग सेंटर दोनों को यह सप्रेस करतेगा ओंडिस्ट्रोंस फर्मकलोज और स्टम जो हुमारा CTGN प्रेजेंट है उसको भी यह ब्लॉक करेगा इस सप्रेस्ट और बॉमिंटिंग इंडूस पाइज सेक्टोक्सिक ड्रग इसको भी एश प्रेस करेगा सेक्टोक्सिक जो भी ड्रग होंगी उनको वह प्रेस करेगा एडियमेस की क्या है इट इस गिवन बाइ ओरल रूट हम इसे ओरल ले सकते हैं मेटाबलाइज लीवर और एक्स्रीक्ट द्यूरिन बाइज एडवर्स एफेक्ट क्या है एडवर्स एफेक्ट माइल्ड जो हमारा हैड़क हुटा है यूस का है एंटि-मीमेक्टि इसको हमें ले अचया हैं कंट्रोल वॉमल्टिक गर्म वॉलोय स्क्राइज प्रच्ला मीके प्रिक्ट करेई एड़र्स थी इसमें दो नमनेगस थी एंड थैंक यू वीडियो अच्छे लगयो तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करें थैंक यू